नवस्कार आप देख रही है नेक्स नाइन न्यूस पॉलिटिकल बाइट और आपके साथ मैं हूँ करान तिसरी समाजवादी पार्टी के प्रमुक और उतर प्रदेश के पूर मुख्य मंत्री अखिलेश यादव ने अपने गिरफतारी की आशन का जिताई है सपा प्रमुक ने प्रेस कॉन्फरेंस कर कहा कि उन्हें गिरफतार किया जा सकता है जो है बिल्कुल सही सुना आपने कि अखिलेश यादव ने याशन का जिताई है कि उन्हें जल्द से जल्द गिरफतार किया जा सकता है अब इस पूरे मामले को लेकर के सोशल मीडिया पर ब पर कहा कि ताना शाह देश में सबसे लोग प्री हमारे नेता जी को जेल भेज कर देख ले यकीन मानिए उतर प्रदेश जल उठेगा हमारे सोने जैसे करोरो कारे करता चूडिया पहन कर थोड़े बैठे हैं विश्वास दिलाता हूं कि उसी दिन आंदौलन के लिए घर त्या भेजोगे मोदी जी आप सबको ये देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है डानी मोदी भाई-भाई के भी नारे लग रहे हैं और साथ में जो है यहाँ पर बड़े-बड़े बयान दिये जा रहे हैं खिलेश यारब के गिरफतारी को लेकर के बवाल मचा हुआ है समाजवारी प वक्षी को बदनाम करने के लिए सत्ता मीडिया और सोशल मीडिया का सहारा लेती है और साजिशे रचती है बातपर सरकार जन विरोधी और लोकतंत्र विरोधी है आप सबी को यह जाना बहुत जरूरी है कि यहाँ पर जो है सबी लोग समाजवादी पार्टी को लेकर के गतार यहां खिलेश यादव के समर्थन में बयान बाजी हो रही है सोशल मीडिया पर यूजर्स की तरफ से जो है अलग-अलग तरीके से रियाक्षन दिये जा रहे है जिनमें से एक यूजर ने समानेधा पर कटाच करते हुए लिखा कि थोड़ा होश से काम लो नेता जी सुत्रप्रदेश जल जाएगा से क्या मतलब है आपका कोरे अनुमान पर आप लोगों को भरकाने का प्रयास कर रही है याभी पुलिसी कारवाई जो है वो कर दी जाएगी विक्टिम कार्ड खेलोगे फिर आप आप लोग जान बूच करके सरकार को उकसा रहो कि कारवाई क करें दूसरी दरफ जो है कई लोग इनके समर्थन में भी बोल रहे हैं कि अगर सच में ऐसा होता है तो हम आपके समर्थन में हैं आप लोग बिल्कुल भी नहीं डरिये लेकिन अखिलेश यादव के तरफ से या आशंक का आखिरकार किस बिनाहा पर जताई गई है इस पूर अभी के इस रिपोर्ट में बस इतना ही देश दुनियेक तवाम बड़ी ख़ब रुक ले देखते दिये नेक्स्ट नाइन यूज पॉल्ट कल बाइट